आपको बता दें, मामला थाना कलान के ग्राम शेरपुर पुरिया का है, जिसमें पुरानी रंजिश के कारण लगभग 3 महीने पहले दबंगों ने ओमवीर पुत्र शिशुपाल पर जान से मारने की नीयत से लाठी डंडों से हमला कर दिया था, जिसमें ओमवीर गंभीर रूप से घायल हो गए थे। मारपीट की सूचना पर मुनीष उर्फ टिंकू अपने घर से अपने पिता को बचाने के लिए भागा। वहीं रास्ते में खड़े सुरेश पुत्र राजपाल, अमित जयबरन उर्फ एमपी ने मुनीष उर्फ टिंकू उम्र 20 वर्ष को लाठी मारकर घायल कर दिया। लाठी इतनी जबरदस्त थी कि टिंकू का हाथ टूट गया और शरीर में गंभीर चोटें आईं। और ओमवीर के भाई राजवीर को घटना की जानकारी हुई तो वो भी घटना स्थल की माने तो सुरेश ने राजवीर के ऊपर जान से मारने की नीयत से अपने नाजायज तमंचे से फायर कर दिया था, जिससे राजवीर बाल बाल बच गया था, जिसका मुकदमा 371/19 धारा 147, 148, 149, 323, 308, 325 IPC थाना कलान में पंजीकृत किया गया था, जिसमें कलान पुलिस द्वारा नामजद अभियुक्त सुरेश पुत्र राजपाल, अमित जयबरन उर्फ एमपी को पुलिस द्वारा आज तक गिरफ्तार नहीं किया गया, जिससे पुलिस की कार्यशैली पर प्रश्न चिन्ह खड़े हो रहे हैं। सुरेश द्वारा वादी राजवीर पर मुकदमा राजीनामा करने के लिए लगातार दबाव बना रहा और कह रहा है कि अगर मुकदमे में राजीनामा नहीं करोगे तो तुम्हारा भी हाल ओमवीर के जैसा ही कर देंगे। शाहजहांपुर से पुष्पेंद्र भदौरिया की रिपोर्ट।